Hello students, welcome to the official YouTube channel of Origin. स्वागत है आप सभी का। और आज हम बात करेंगे NEET 2025 के preparation के बारे में। तो जैसा कि आपको पता है कि हमने SRIJAN BATCH के नाम से टू सक्सेसफुल सेशन कंप्लीट किया। सृजन नीट के लिए टू सक्सेसफुल हमने सेशन कंप्लीट किया। अभी 2024 लेटेस्ट हमारा कंप्लीट हुआ और अब हम सृजन 3.0 सेशन लेके आ रहे हैं और इसमें हम 2025 के लिए आपको नीट का preparation कराएंगे, कुछ नए इंप्रूवमेंट के साथ, कुछ हमारे एप्लीकेशन में नए फीचर के साथ और कंटेंट्स पर भी बहुत ज़्यादा वर्क करने के बाद हम कंटिन्यूअस प्रोग्रेस के कंडीशन में हैं, कंटिन्यूअस इंप्रूवमेंट के कंडीशन पर हैं और हम 2025 को एक स्पेशल अचीवमेंट के साथ कंप्लीट करने के लिए आपके साथ तैयार हैं। तो आज मैं शेयर करूंगा कि 2025 नीट के लिए जो हम सृजन 3.0 का जो सेशन लेके आएंगे उसमें हमारे क्या क्या फीचर्स होंगे, हमारे पास किस किस तरह से हमारी प्लानिंग है, कैसी हमारी स्ट्रेटेजी है, कब हम कोर्स कंप्लीट कर देंगे, कब क्या करेंगे, इसका इस पर आज मैं कंप्लीट आपसे डिस्कस कर रहा हूं। और एक बात आप ध्यान में रखना कि जो student tenth class to eleventh moving है, मतलब ग्यारहवीं क्लास में गए हैं, जो इलेवेंथ से ट्वेल्थ में गए हैं और जो ट्वेल्थ पास आउट होने के बाद ड्रॉपर that means thirteen class में इनरोल्ड है, मतलब ड्रॉपर स्टूडेंट है, वो सबके लिए ये बैच बहुत इंपॉर्टेंट है। क्योंकि जो इलेवेंथ क्लास में स्टूडेंट हैं अभी से उनको यदि नीट का टारगेट है तो उनको अपना बेसिक फाउंडेशन प्रिपेयर कर लेना चाहिए। और हम इस क्लास में, आपको मालूम है कि सृजन के हम इस क्लास में बिल्कुल जीरो लेवल से स्टडी स्टार्ट करते हैं, ये मानते हुए कि आप फिजिक्स में कुछ भी नहीं जानते। ये हमारा सबसे इंपॉर्टेंट होता है इस बैच का, बिल्कुल फाउंडेशन प्लस नीट। तो ऐसे भी स्टूडेंट जिनका फाउंडेशन के लेवल से तैयार करना है उनके लिए भी बहुत बेस्ट बैच है ये। तो चलिए मैं बात करूं कि इस बैच में हमारा फीचर क्या क्या होगा। देखिए तो हमारे जो फीचर्स हैं इसमें ये 2025 के लिए कंप्लीट ओरिएंटेड हमारा बैच होगा, NEET oriented batch 2025, that means completely based on new syllabus. यह हमारा कंप्लीट न्यू सिलेबस पर बेस्ड होगा। आपको मालूम है कि एनटीए ने न्यू सिलेबस डिक्लेयर किया है और इस न्यू सिलेबस में बहुत से कंटेंट्स, बहुत से टॉपिक को हटा दिया है। मतलब 24 के एग्जाम से ही बहुत से टॉपिक को डिलीट कर दिया। हालांकि 24 में मिड सेशन में आया, 24 में ये जो इंफॉर्मेशन है वो सितंबर अक्टूबर के आसपास आया, तब तक हम लोग बहुत से ऐसे टॉपिक पढ़ा चुके थे जो नीट के सिलेबस से हट चुका है, लेकिन अब वो लेट में आया इसलिए है। लेकिन अभी हम न्यू सेशन स्टार्ट करेंगे तो न्यू सेशन में हम क्या करेंगे, बिगिनिंग से, एकदम शुरुआत से हम नए सिलेबस को फॉलो करेंगे। तो 2025 का हमारा न्यू सिलेबस पर बेस्ड होगा, ये आप ध्यान में रखना।
For eleventh twelfth and dropper student, जैसे मैंने आपको बताया, complete eleventh and twelfth syllabus, eleventh और ट्वेल्थ का पूरा हंड्रेड परसेंट सिलेबस इस बैच में आपको कराया जाएगा। Live classes with voice chat, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है कि आपको कोई रिकॉर्डेड क्लास यहाँ प्रोवाइड नहीं कराया जाएगा। जनरली हो जाता है कि पुराने रिकॉर्डेड, ऐसे भी सिलेबस चेंज हो गया है, तो पूरा क्लास लाइव होगा। बस आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है मेरा कि यदि आप ये कोर्स लेते हैं तो लाइव में जरूर आइए, क्योंकि प्रीवियस ईयर के मेरे एक्सपीरियंस रहे हैं कि बहुत बार स्टूडेंट कोर्स परचेस कर लेते हैं और उसके बाद लाइव में नहीं आ पाते। हालांकि बहुत से स्टूडेंट के साथ कुछ टेक्निकल इश्यूज होता है कि उस टाइम में कुछ और क्लासेस होते हैं, कुछ और जॉब में भी होते हैं, उनकी बात अलग है। बाकी जिनके पास टाइम है उनको लाइव में आना, क्योंकि देखो हमारे पास लाइव चैट का फैसिलिटी है और लाइव चैट की फैसिलिटी बहुत बड़ी फैसिलिटी है। यदि आप लाइव क्लास में हैं और कहीं पर कोई टॉपिक आपको समझ नहीं आया तो इमीडिएट हैंड राइज करके आप हमसे बात कर सकते हैं। That means exactly just like a offline class. आप समझ सकते हैं कि वह एक ऑफलाइन क्लास की तरह हो जाता है, सिर्फ फिजिकली आप हमारे सामने नहीं होते, कनेक्टिविटी तो हंड्रेड परसेंट होती है। और तभी क्लास का मतलब है, तभी क्लास का मतलब है कि आप लाइव में रहो और हर प्रॉब्लम को टीचर के साथ में इमीडिएट शेयर करो, अदरवाइज हमको पता नहीं चल पाता आपको आपको प्रॉब्लम्स कहाँ हैं। Recorded class video just after live, देखो सबसे इंपॉर्टेंट बात, जैसे हमारा लाइव क्लास कंप्लीट होगा उसके थोड़ी देर बाद आपको इसका रिकॉर्डेड क्लास मिल जाएगा, आप उसको ऑफलाइन डाउनलोड कर सकते हो, क्लास को ऑफलाइन डाउनलोड कर सकते हो। That means यदि आपके पास इंटरनेट का प्रॉब्लम है तो आप क्लास को डाउनलोड करके बाद में ऑफलाइन मोड पर भी पढ़ सकते हो। ये मैंने बताया कि बहुत से न्यू फीचर के साथ हम लेके आ रहे हैं अपने 2025 के बैच को। डीपीपी आपको देंगे टेस्ट। प्रीवियस ईयर में टेस्ट के लिए कुछ प्रॉब्लम हुआ ये मैं मानता हूं, क्योंकि हम थोड़ा उसको मैनेज नहीं कर पाए, लेकिन इस सेशन में हमारा एप्लीकेशन बहुत इंप्रूव हो चुका है, बहुत एडवांस हो चुका है और प्रॉपर टेस्ट हम लेंगे, इसकी प्लानिंग करेंगे आप लोग में क्लास में साथ में चैप्टर वाइज लेंगे, फिर कुछ ज्यादा चैप्टर के साथ लेंगे, फिर इलेवंथ क्लास का कंप्लीट होने के बाद ये हम प्लानिंग क्लास में करेंगे, लेकिन हम आपका टेस्ट लेंगे और आपको बुकलेट्स प्रोवाइड कराएंगे। ये तो ये हमारा इंपॉर्टेंट फीचर है। और यह कोर्स आपका वन ईयर सेशन के लिए होगा, कंप्लीट वन ईयर का कोर्स होगा। हम आपके नीट के एग्जाम के होते तक ये सिलेबस को कंप्लीट आपको पढ़ाएंगे। ओके, अब हम थोड़ी आपसे स्ट्रेटजी प्लानिंग कर लें। आपको ये बता दें पढ़ाने से पहले कि हमारी किस तरह से प्लानिंग होगी, हम कैसे आपके साथ वर्क करेंगे, क्योंकि आपको कोर्स लेने से पहले पूरा उसके बारे में पता होना चाहिए कि भाई इस कोर्स में हमारे साथ करना क्या क्या है। तो हमारी <clears throat> कंप्लीट प्लानिंग क्या है, देखो यह फॉर कंप्लीट फिजिक्स, ये जो मेरा क्लास है सृजन 2025 के लिए जो बैच है नीट का, वो सिर्फ फिजिक्स सब्जेक्ट के लिए है। और मेरा आपको एक पर्सनल सजेशन है कि आप यदि नीट का preparation कर रहे हैं तो आप इंडिविजुअल सब्जेक्ट्स लेके आप पढ़ाई करो, बजाय इसके कि सारे सब्जेक्ट को एक साथ पढ़ रहे हो, क्योंकि आपको आज के डेट में एक स्पेशलिस्ट टीचर, एक मास्टर टीचर आपको सेलेक्ट करना चाहिए और इंडिविजुअल आप एक एक सब्जेक्ट को पर्सनल पढ़ो तो ज्यादा अच्छे से preparation कर पाओगे। तो मेरा क्लास सिर्फ किसके लिए है? फिजिक्स के लिए। ये मैं आपको बता दूं कि यह जो मेरा क्लास है वो सिर्फ फिजिक्स सब्जेक्ट के लिए होगा, hindi medium का क्लास होगा, आपको मालूम है। इसके बाद देखो यहाँ पर जो इंपॉर्टेंट बात यह है कि सबसे पहले मैं आपको बेसिक मैथमेटिकल टूल्स से स्टार्ट करूंगा, that means zero level से। मैं आपको बिल्कुल जीरो लेवल से स्टार्ट करूंगा, जिसको हम कहते हैं बेसिक मैथमेटिकल टूल्स। माने स्टार्टिंग में हम कुछ क्लासेस आपको ये मान के पढ़ाएंगे कि आपके फिजिक्स के फाउंडेशन को तैयार करना है। तो यहां से हम क्लास स्टार्ट करेंगे। इसके बाद देखो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हमारा फोकस रहेगा कॉन्सेप्ट पर। कॉन्सेप्ट पर फोकस रखने का मतलब यह है, physics completely concept based subject है। मैंने देखा है कि बहुत से स्टूडेंट फिजिक्स को पढ़ना नहीं जानते, मेहनत तो करते हैं। देखो हार्ड वर्क से ऑलवेज आपको टारगेट मिल जाएगा ये जरूरी नहीं है। आज के डेट में हार्ड वर्क के साथ साथ आपके पास स्मार्ट वर्क भी होना चाहिए। एक प्रॉपर डायरेक्शन में आपका फोर्स लगना चाहिए तभी वर्क होगा। यदि मैं फिजिक्स के लैंग्वेज पर बात करूं तो वर्क तभी होगा जब प्रॉपर डायरेक्शन में आप फोर्स लगाओगे। तो कॉन्सेप्ट पर फोकस क्लास होगा। मेरी पूरी कोशिश होगी कि हर क्लास को इतने डीपली कॉन्सेप्ट के साथ में हम पढ़ें कि उससे बेस्ट क्वेश्चन आपको बन जाए। देखो मैं हमेशा फिजिक्स क्लास में बोलता हूं कि आपने हंड्रेड क्वेश्चन तैयार किए तो कोई जरूरी नहीं है कि एक सौ एकवां जो नया क्वेश्चन आएगा वो आपसे बन जाए, लेकिन यदि आपने टेन कॉन्सेप्ट बहुत सॉलिड तैयार किया है तो टेन कॉन्सेप्ट के बेस पर आप कई हजार क्वेश्चन बना सकते हैं। That means physics में क्वेश्चन से ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है कॉन्सेप्ट। कॉन्सेप्ट क्लियर हो, क्वेश्चन तो लास्ट वर्क है हमारा, पहला वर्क तो कॉन्सेप्ट है। तो हमारा पूरा क्लास कॉन्सेप्ट पर बेस्ड होगा और आफ्टर that formula, concept के बाद नंबर आता है किसका? फार्मूला का। जब कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाता है तो कॉन्सेप्ट क्लियर होने के बाद उससे रिलेवेंट फार्मूला हम, वो भी ट्रिक्स वाले फार्मूला, ट्रिकी फार्मूला, ट्रिक्स वाले फार्मूला पर बेस्ड हम आपको preparation कराएंगे ट्रिकी फार्मूला पर शॉर्टकट मेथड के साथ। फिर देखो ये दोनों काम होने के बाद हम क्वेश्चन की प्रैक्टिस करेंगे ये लाइव क्लास में।
हम आपको लाइव क्लास में क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराएंगे। जो भी हमारा लाइव क्लास होगा उसमें हम प्रैक्टिस कराएंगे क्वेश्चन का एमसीक्यू क्वेश्चन के फॉर्म में, जैसा आपके नीट के क्वेश्चन पर पूछा जाता है। कंप्लीटली आपको neet 2025 के न्यू पैटर्न के अकॉर्डिंग मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराएंगे। और ये दोनों काम हो जाने के बाद हम आपको एनसीईआरटी के क्वेश्चन की प्रैक्टिस कराएंगे। एनसीईआरटी का क्वेश्चन का प्रैक्टिस करना इसलिए जरूरी है क्योंकि अभी तक का रिकॉर्ड है कि नीट के एग्जाम में मैक्सिमम क्वेश्चन एनसीईआरटी से या उसी पर बेस्ड, यदि एनसीईआरटी का डायरेक्ट क्वेश्चन आपको नहीं पूछता है तो आपको उसी के कॉन्सेप्ट पर बेस्ड क्वेश्चन पूछता है। इसलिए हमारा पूरा फोकस रहेगा कि हम एनसीईआरटी के प्रॉब्लम को 100% करें, एनसीईआरटी के प्रॉब्लम्स हमको 100% सॉल्व करना है। ये मैं आपको क्लास में बताऊंगा कि कैसे करना है। आपको hindi medium का एनसीईआरटी का बुक लेना है और हमारा पूरा जो फोकस है वो एनसीईआरटी के क्वेश्चन प्रैक्टिस पर रहेगा। तो ये क्वेश्चन प्रैक्टिस तो मैं अपने सिलेक्शन से कराऊंगा और उसके बाद हम एनसीईआरटी के प्रॉब्लम्स भी सॉल्व करेंगे। Okay, now next preparation planning is, preparation study is previous year questions. तो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में अब हम लोग को थोड़ा सावधान रहना है। कैसे सावधान रहना है? क्योंकि प्रीवियस ईयर के जो क्वेश्चन है वो ओल्ड सिलेबस पर है। तो ओल्ड सिलेबस को हम क्या करेंगे, माइनस करेंगे। इसमें हम माइनस कर देंगे किसको, ओल्ड सिलेबस को। ओल्ड सिलेबस को हम माइनस करके हम इसको स्टडी करेंगे। मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में माइनस कर देंगे ओल्ड सिलेबस को, तो that equal to अपने को क्या मिल जाएगा, हमको मिल जाएगा न्यू सिलेबस, हमको न्यू सिलेबस मिल जाएगा। इस तरह से हमको क्या करना है, ओल्ड सिलेबस को उसमें से माइनस करके ही प्रीवियस ईयर क्वेश्चन की प्रैक्टिस करना है। ये मैं आपको समझा दूंगा जब क्लास लूंगा। तो हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चन में पूरे निशान लगा लेंगे कि क्या क्या क्वेश्चन को हटा देना है, क्योंकि उसके लिए अलर्ट रहना जरूरी है। ऐसा नहीं कि कहीं आप बहुत मेहनत कर रहे हैं और किस पर कर रहे हैं जो सिलेबस से हट गए हैं। तो इस बार थोड़ा सा अलर्ट रह के काम करना पड़ेगा अपने को। इसके बाद हमारा लास्ट वर्क है टेस्ट सीरीज। जब हमारा सिलेबस कंप्लीट होने को होगा या 50% से ऊपर जाएगा, शुरू से नहीं, शुरू से टेस्ट सीरीज चलाने का मतलब है थोड़ा सा, थोड़ा वो एक डीमोटिवेशन आ जाता है स्टूडेंट, मेरे से बन नहीं रहे। कुछ प्रॉपर सॉलिड preparation के बाद हम टेस्ट सीरीज चलाएंगे ताकि आपके टेस्ट में मार्क्स अच्छे स्कोर हो, तो आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़े बेसिक मैथमेटिक्स वगैरह के कंप्लीट करने के बाद। तो ये हमारा टेस्ट सीरीज होगा। चलिए, तो अब मैं बात करूं, ये तो हमारी कंप्लीट स्ट्रेटेजी हो गई। अब मैं कोर्स के बारे में बात करूं। एक बहुत बड़ी जिज्ञासा आपके अंदर कि सर कोर्स का फी क्या होगा। सबसे बड़ा मैटर तो यही है ना कि सर कोर्स का फी क्या होगा। तो आप लोग को मालूम है कि हम अपने एप्लीकेशन पर, यूट्यूब पर तो हम आपको पूरा फ्री क्लास दे रहे हैं इलेवेंथ और ट्वेल्थ के फाउंडेशन क्लास का।
नीट के लिए बस हम अपने यार कॉम्पिटिटिव के लिए हम क्लास लेके आते हैं, वो भी बहुत ही मिनिमम फीस पर, जिससे सिर्फ हमारा सिस्टम मैनेज हो सके। और आपको मालूम है कि इतना अफोर्डेबल फीस है हमारा। देखो कंप्लीट फिजिक्स का सिलेबस आपको कराया जाएगा सिर्फ वन ट्रिपल नाइन पर, ओनली वन ट्रिपल नाइन पर, पर कराया जाएगा। और वो भी अभी हम 500 ऑफ देंगे फर्स्ट 100 स्टूडेंट्स पर। स्टार्टिंग में एडमिशन लेने वाले, इनरोल होने वाले 100 स्टूडेंट्स को हम 500 का एडिशनल ऑफ देंगे। That means one four double nine, only one four, चौदह सौ निन्यानवे रुपए पर बस अभी आपको एक क्लास मिलेगा। और इसके लिए आपको फ्यूचर डॉक्टर, ये हमने कोड बनाया है आपको कंसेशन डिस्काउंट के लिए, ये कोड यूज करना पड़ेगा। अब आपको एक जानना होता है, एक जिज्ञासा आपको होती है कि सर कोर्स कैसे परचेस करें, कौन सा एप्लीकेशन। तो हालांकि आप सबको पता होता है हमारे चैनल पर, लेकिन फिर भी एक बार मैं यहाँ पर आपको एक्सप्लेन करूं। ओरिजिन द लर्नर्स हब करके हमारा एप्लीकेशन है, जो चैनल के लिंक में डिस्क्रिप्शन, डिस्क्रिप्शन में पूरा लिंक दिया हुआ है, या चैनल के नीचे आपने देखा होगा क्लास में नीचे पट्टी पर लिखा होता है। वहां से आप प्ले स्टोर से एप्लीकेशन डाउनलोड कर लीजिए। एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद आप नीचे बार पर स्टोर सेक्शन में जाइए। स्टोर सेक्शन को आप टच करोगे तो पूरे कोर्स और जो भी हमारे पीडीएफ नोट्स वगैरह हैं सब की लिस्टिंग आपको मिलेगी। उसके पर्टिकुलर जो आपको लेना है उस पर आप जाओगे, टच करोगे तो I am interested करके ऑप्शन आएगा। जब I am interested को आप एक्टिव करोगे तो आपके मोबाइल नंबर पर व्हाट्सएप पर एक परचेस लिंक आएगा और वहां से आप उसको डिफरेंट डिफरेंट परचेस के सिस्टम है वहां से परचेस कर सकते हैं। दूसरा है हमारा जो वेबसाइट है origin coaching का, उस origin coaching के वेबसाइट पर जाके भी आप कोर्स को परचेस कर सकते हैं। तो एप्लीकेशन के थ्रू भी कर सकते हैं और हमारा जो पर्सनल वेबसाइट है उसके भी थ्रू कर सकते हैं। और इन सब पर भी यदि आपको कोई प्रॉब्लम आता है तो आपके हेल्प के लिए हम यहाँ बैठे हैं। ये हमारा दो कॉन्टैक्ट नंबर आप देख रहे हो, तो ये दोनों कॉन्टैक्ट नंबर पर आप कॉल करिए। आपको मालूम है कि जनरली हम आपका कॉल रिसीव करते हैं, बाय द वे नहीं हो पाता तो हम आपको कॉल बैक करते हैं। तो ये दो नंबर आप नोट डाउन कर लीजिए। ये दोनों नंबर पर nine four zero six zero one eight nine double zero, ये एक मोबाइल नंबर, और नीचे हमारा एक और ऑफिस का हमारा लैंडलाइन नंबर, जिसमें आप ध्यान रखना स्टार्टिंग में जीरो लगा के ही आपको कॉल करना है। Zero seven eight seven, zero seven eight seven one three five triple eight zero. तो ये नंबर आप नोट कर लेंगे। और इसके बाद फिर और किसी भी तरह की आपकी क्वेरी हो तो आपको इस नंबर पर कॉल करना है। बिल्कुल टू बी वेरी फ्रैंक, किसी संकोच के साथ आपको कॉल करके पूछना है, ठीक है। ओके, ठीक है, फिर मिलते हैं आपके साथ कोर्स परचेस करने के बाद हमारे लाइव क्लास पर। Okay, thank you, thank you so much.